इंदौर में लगातार मसाज पार्लर की आड़ में जिस्म फरोशी का धंधा संचालित हो रहा है। इसी कड़ी में इंदौर की भंवरकुआं पुलिस ने मुखबिर की सूचना के आधार पर कार्रवाई कर तीन महिलाओं एवं एक युवती को गिरफ्तार किया, तो वहीं अन्य लोग पुलिस की दबिश के दौरान वहां से फरार हो गए, जिन्हें पुलिस लगातार तलाशने में जुटी हुई है। वहीं पूरे ही मामले में पुलिस काफी बारीकी से जांच पड़ताल में जुटी हुई है। इंदौर के भंवरकुआं थाना प्रभारी शशिकांत चौरसिया को लगातार क्षेत्र में मसाज पार्लर की आड़ में सेक्स रैकेट संचालित होने की सूचना मिल रही थी। इसी सूचना के आधार पर भंवरकुआं पुलिस ने क्षेत्र में ही मौजूद एक मसाज पार्लर पर दबिश दी और इस दौरान वहां पर तीन युवतियां और एक युवक अनैतिक गतिविधियों को संचालित करते हुए मिले। इसके बाद पुलिस ने तीनों युवतियों और एक युवक को हिरासत में लेकर पूरे मामले की जांच पड़ताल शुरू कर दी। वहीं जिस दौरान पुलिस ने मसाज पार्लर पर दबिश दी, उस समय एक युवक और एक युवती एक कमरे में आपत्तिजनक अवस्था में भी मिले। इस पूरे मामले में पुलिस ने तीन युवतियों और एक युवक को हिरासत में लिया है और पूरे मामले की काफी बारीकी से जांच पड़ताल की जा रही है। तो वहीं दबिश के दौरान मसाज पार्लर का संचालक विजय कुमार फरार हो गया, जिसकी तलाश में पुलिस जुटी हुई है। वहीं पूरे मामले में पुलिस काफी बारीकी से जांच पड़ताल कर रही है और आरोपियों के खिलाफ अनैतिक व्यापार अधिनियम के तहत प्रकरण दर्ज किया है। वहीं मुख्य आरोपी विजय परमार की तलाश की जा रही है। जांच पड़ताल में इस बात की भी जानकारी सामने आई कि कोई भी व्यक्ति को युवती चाहिए रहती थी तो व्हाट्सएप के माध्यम से संबंधित युवती का फोटो बता दिया जाता था और रुपए तय हो जाने के बाद संबंधित युवक यहां पर आता था और उसके बाद उसे विभिन्न तरह की सुविधा उपलब्ध कराकर जिसमें फरोशी का धंधा संचालित किया जाता था। वहीं जब पकड़ी गई महिलाओं के मोबाइल फोन को जब तलाशा गया तो उसमें कई लड़कियों के फोटो व्हाट्सएप व अन्य सोशल मीडिया ऐप से ग्राहकों तक पहुंचाकर ग्राहकों को अड्डे तक बुलाया जा रहा था। फिलहाल पुलिस ने पूरे मामले में पकड़ी गई महिला का मोबाइल फोन जब्त किया है और पूरे मामले की बारीकी से जांच पड़ताल की जा रही है।
थाना भरूआ क्षेत्र की घटना है। टावर चौराहे स्थित साहिल अपार्टमेंट है। इसके ऊपर एक की एंड का नाम से एक स्पा संचालित हो रहा था और इस पुलिस को जो है एक लेखी आवेदन प्राप्त हुआ था, जिसमें अनैतिक गतिविधियों के संबंध में जो है ना इस स्पा में संचालित होने की सूचना पुलिस को मिली थी, जिस पर पुलिस के द्वारा जो है ना वहाँ पर रेड की गई और जो है ना वो तीन, एक महिला व दो पुरुष जिसमें संचालक भी है उसके खिलाफ व कुछ अन्य लोगों, अन्य लोग जो वहाँ से मौके से पुलिस की टीम को देखकर फरार हुए थे, उनके अगेंस्ट जो है वो अपराध पंजीबद्ध किया गया है और विवेचना जारी है इसमें।